अस्सलाम आलेकुम फ्रेंट्स तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खायरियत से और खुशाल होंगे फ्रेंट्स मेरे चैनल को धेर सारा प्यार और सपोर्ट देने के लिए आप सब का बहुत बहुत शुक्रिया अगर आप पनीर बनानी की सोच रहे हैं तो इस नवाबी पनीर ग्रेवी को ज़रू ट्राई कीजिएगा तो चलिए बनाते हैं नवाबी पनीर यहां मैंने 200 ग्राम पनीर लिया है सबसे पहले पनीर को मैरिनिट कर लेंगे इसमें नमक डालेंगे आधा जमज फिर इसमें डालेंगे काली मिर्ज का पाउडर आधा जमज और यह अधरग लसन का पेस्ट एक जमज और उपर से थोड़ा आधा जमज इतना तेल डालेंगे और इन सारी चीजों को पनीर में अच्छे से मिक्स करेंगे 10 मिनिट के लिए इसे मैरिनिट होने के लिए रख लेते हैं और फिर बटर में हलका सा इसे रोस्ट कर लेंगे दिखिए यहाँ पर मैंने एक पैन गर्म होने के लिए रख लिया है और यह लोहे का पैन है इसमें आधा जमज जितना तेल डालेंगे और देखिए यहां मैंने लिया है बारिक कटी हुई प्यास दो मेडियम साइज के और यह है तर्बुजी के बींच यानि के मगज के बींच एक जम्मच और काजू बारा एक तीन हरे मिर्चें दालचिनी के टुकडे एक इंच के और एक पाँच लॉंग अब इन सारी चीज़ों को पैन में थोड़ा सा भून लेते हैं गैस की फ्लेम मीडियम है हारी मिर्चें यह है काजू तर्बुजी के बींच दालचिनी के टुकडे और लॉंग बस प्यास को बिल्कुल लाल नहीं करना है बस हलका सा इसे भून लेंगे इदिके बस इतना सा ही भून लीजिएगा गैस पन कर लेते हैं और इसे थंडा होने देते हैं देखी यहां मैंने इसे ट्रे में निकाल ली हूँ और इसे थंडा करके इसका पेस्ट बना लेंगे अब इसे जार में डाल कर पीस लेते हैं मेरी चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करना न भूलिएगा जो कि बिल्कुल फ्री होता है यह दिखे इस तरीके से बारिक पिस लीजेगा वही पैन को मैंने फिर से गर्म कर लिया है और गैस की फ्लेम स्लो रखी है तो इसमें और आधा चमच तेल डालेंगे और इसी में मैंने एक चमच बटर डाला है और यह तीन तेज पत्ते डाली हूँ और यह है कुटी वी इलाइची चार दालचीनी का तुकड़ा एक इंच का अब इसे हलका सा भून लेते हैं फिर इसमें डालेंगे पीसा हुआ पेस्ट खल्दी पाउडर आधा चमच और यह है वाइट पेपर पाउडर सफेद मीज का पाउडर आधा चमच और गरम मसाला पाउडर एक चमच अब इन सब चीजों को ग्रेवी में मिक्स कर लेंगे तीमी आँच पर ही इस ग्रेवी को बनाएंगे अब इसमें एक कप दही डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे वीडियो को स्कीप मत कीजिएगा वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा इसमें और भी चीज़े डलने बाकी है कुछ दही को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है इसे भी 2-3 मिंट के लिए पका लेंगे इसमें नमक डालेंगे टेस्ट के साब से अब मैं यहाँ पर यह फ्राई किया हूँ पनीर डाल रहे हूँ इसे भी ग्रेवी में अच्छे से मिला लेते हैं यहाँ ग्रेवी, रुमाली रोटी, तंदूरी नान, पराठा या नॉर्मल चपाती के साथ भी बहुत मज़े की लगती है इसे आप ज़रू ट्राई किजिएगा अब उपर से इक्रश करके थोड़ी कसूरी मेती डाल रहे हूँ देखी कितनी अच्छी ग्रेवी लग रही है यह इसे ढखकर दो मिनिट के लिए पका लेते हैं पनीर को ज्यादा देर तक मत पकाईएगा यह दिखे, दो से तीन मिनिट हो चुके हैं दिखे, पककर कितनी गाड़ी हुए है ग्रेवी अब इसमें कुछ और चीज़े डालेंगे यह है मलाई, दूद की जमी हुई मलाई मैंने फ्रीज में रखी थी इसलिए थोड़ी घट है और यह डालेंगे, एक या दो चम्मट डाल लीजिएगा अब जितना मैंने दूद डाला है और इसे भी अच्छे से एक बार ग्रेवी में मिक्स कर लेते हैं तो देखिए कितनी क्रीमी क्रीमी सिल्की स्मूथ क्रेवी बनकर तयार है और यह खाने में भी बहुत मज़े की लगती है तो इसे अब मैं सर्विंग डिश में निकाल रही हूँ तो यह देखिए गर्मा गरम तंदूरी नान के साथ में इसे मैंने सर्व किया है और उपर से कटावा हरा धनिया, कसूरी मेती और थोड़ा बटर भी डाला है तो आपको यह रेसिपि कैसे लगी जरूर कमेंट कीजिएगा मेरे चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राब भी करना ना भूलिएगा तो फ्रेंड्स मिलते हैं ऐसी ही मज़ेदा रेसिपि के साथ अगले वीडियो में अपना ख्याल रखिएगा अल्ला हाफिज